हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग जावा के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं और अभी तक हमने बहुत कुछ पढ़ लिया था यार। तो मेक श्योर कि आप इस जावा प्लेलिस्ट को एक्सेस करो ताकि आप जावा बहुत अच्छी तरह से सीख जाओ। ओके, यहाँ पर आने के बाद आपको ये जावा का ट्यूटोरियल जो यहाँ पर है इसको एक्सेस करना है। इसमें अभी तक हमने बहुत सारे वीडियोस को अपलोड कर दिया था, तो मेक श्योर कि आप ये सारे वीडियो जरूर देखें। ओके, आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को पढ़ने वाले हैं Collections framework के बारे में। अब ये बहुत ही अच्छा फ्रेमवर्क है जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें प्री डिफाइंड मिल जाती हैं, आप उनको यूज कर लेते हो। लेकिन हमें Collections framework पढ़ने की ज़रूरत क्यों है उसको हम लोग पहले समझते हैं। तो अगर आपने हमारा डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम का कोर्स देखा है जो हमने यहाँ पर सीरीज बनाई थी, और अगर आपने नहीं देखा है तो मैं आपको ज़रूर से बोलूँगा कि आप इसको देखो। तो यहाँ पर इस प्लेलिस्ट को अंदर अगर मैं जाऊँ तो यहाँ पर हमने बहुत सारी चीज़ों के बारे में पढ़ा था। ये लिंक्ड लिस्ट वगैरह क्या होती है ना, सिंगली लिंक लिस्ट हो गया। उसके बाद हम लोगों ने डबली लिंक लिस्ट को पढ़ा था, है ना। और डबली लिंक लिस्ट को पढ़ने के बाद हम लोगों ने सर्कुलर लिंक लिस्ट को पढ़ा था, और उसके बाद हम लोगों ने स्टैक डेटा स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा था। स्टैक को हम लोगों ने इम्प्लीमेंट करना सीखा था अरे का यूज करके। उसके बाद हमने स्टैक को इम्प्लीमेंट करना सीखा था डायनेमिक अरे का यूज करके। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि हम लोग किस तरह से स्टैक को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं डायनेमिक अरे का यूज करके। अब ये डायनेमिक अरे जैसे वर्ड जब हम लोग Collections framework को पढ़ेंगे तो वहां पर आने वाले हैं, इसलिए मैं आपको जरूर सजेस्ट करूंगा कि आप इन वीडियोस को जरूर देख लो Collections framework पढ़ने से पहले। अगर आप नहीं भी पढ़ रहे हो तो कोई बात नहीं है, ना पढ़ो, ऐसा नहीं कि आप Collections framework नहीं सीख पाओगे, लेकिन आपको वो फीलिंग नहीं आएगी। अभी मैं क्या बताने वाला हूं आप समझना, फीलिंग मैं क्या बोल रहा हूं। तो हम लोगों ने यहाँ पर स्टैक को इंप्लीमेंट करना सीखा था डायनेमिक अरे का यूज करके, है ना। और उसके बाद हम लोगों ने स्टैक को इंप्लीमेंट किया था लिंक्ड लिस्ट का यूज करके। उसी तरह से जब हम लोगों ने क्यू को पढ़ा था, सर्कुलर क्यू को हम लोगों ने इंप्लीमेंट समझा था कि किस तरह से हम लोग सर्कुलर क्यू को इंप्लीमेंट करते हैं अरे का यूज करके, यूजिंग अरे। और हम लोगों ने सर्कुलर क्यू को इंप्लीमेंट किया था डायनेमिक अरे का भी यूज करके, है ना। हम लोगों ने लीनियर क्यू को समझा था, और उसके बाद हम लोगों ने double ended queue D queue को समझा था, और इसको हम लोगों ने डबली इंडेड डबली लिंक लिस्ट का यूज करके इंप्लीमेंट किया था। उसके बाद हम लोगों ने प्रायोरिटी क्यू को समझा था, और इसको भी हम लोगों ने डबली लिंक लिस्ट का यूज करके इंप्लीमेंट किया था। तो अभी तक हमने डेटा स्ट्रक्चर में इतने सारे वीडियोस अपलोड किए थे। अब अगर आपने ये सारे वीडियोस देखे होंगे तो आपने ये भी देखा होगा कि हमने कहीं पर जितने भी फंक्शंस हमने बनाए थे उन फंक्शंस में हम लोगों ने कभी भी कोई भी चीज़ें प्री डिफाइंड नहीं की थी। हम लोगों ने सारे सारे फंक्शन स्क्रैच से पूरा बनाए थे, चाहे वो एलिमेंट को ऐड करना हो या डिलीट करना हो, रिमूव करना हो, अपडेट करना हो, हम लोगों ने अपने से कोडिंग किया था, है ना। तो जैसे हम लोग प्रायोरिटी क्यू को इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो इसमें देखिए हमने पांच पार्ट बनाए हैं और इसकी बहुत ही बड़ी कोडिंग शायद से हमने लिखी थी। मैं एक काम करता हूँ ना, आ, मैं इसकी कोडिंग को आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अब ये बहुत ची-, ये चीजें ना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए मैं आपको यहाँ पर शो करता हूँ इसका कोड कहाँ पर था। ओके, तो हम लोगों ने ये जो प्रायोरिटी क्यू को इंप्लीमेंट किया था तो ये उसका प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम हम लोगों ने लिखा था। अब यहाँ पर देखिए, जैसे हम लोगों ने नोड को डिलीट करने के लिए फंक्शन बनाया था तो इसकी हमने खुद से अपने से कोडिंग की थी। ये कोडिंग हमने C Language में समझा था, है ना। या किसी भी नोड को इंसर्ट करना हो तो उसकी हमने खुद पूरी पूरी कोडिंग की थी, कहीं पर कुछ भी प्री डिफाइंड नहीं है। या जो हमारे क्यू में एलिमेंट्स हैं प्रायोरिटी क्यू में, उनको प्रिंट करना हो तो उसकी भी हमने कोडिंग की थी, है ना। और यहाँ पर हमने एक अच्छा सा मेन्यू ड्रिवन प्रोग्राम लिखा था, है ना। लेकिन अब आपको नहीं लगता कि अगर मान लीजिए कोई, आप मान लीजिए कोई एग्जाम दे रहे हो या कोई आप कंपटीशन फाइट कर रहे हो, वहां पर अगर आपको ये प्रायोरिटी क्यू जैसी चीजों को इंप्लीमेंट करना हुआ, मान लो आपको प्रायोरिटी क्यू वहां पर यूज करना है, अब अगर वहां पर एट द मोमेंट आपको प्रायोरिटी क्यू का जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट आपको वहां पर चाहिए, तो क्या आप इस तरह से पूरे पूरे कोड को इंप्लीमेंट करने बैठोगे? नहीं। अगर आप देख रहे हो यार कितना लंबा कोड है, आप गलतियां भी कर सकते हो, इसमें बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। तो इसलिए जितने भी डेटा स्ट्रक्चर की अभी हम लोगों ने इंप्लीमेंटेशन अपने से करके यहाँ पर सीखा था, जो कुछ भी दिख रहा है, इन सब को पहले से किसी, इन सब को पहले से इंप्लीमेंट करके एक बहुत ही ऑप्टिमाइज्ड मैनर में, मतलब ऑप्टिमाइज्ड में, ऑप्टिमाइज्ड का मतलब यहाँ पर है कि बहुत ही इफिशियंट तरीके से कोड लिखा गया है जो बहुत ही ज्यादा फास्ट होगा। हो सकता है जब आप प्रोग्राम लिखो तो वो स्लो भी हो सकता है, क्योंकि आप उतने अच्छे से फंक्शंस को इंप्लीमेंट ना कर पाओ, है ना। जहां पर आपको कोई भी काम आर्डर ऑफ वन टाइम में करना चाहिए, आप आर्डर ऑफ एन टाइम जा रहे हो, बिग ओ ऑफ वन और वन का टाइम, बिग ओ ऑफ वन में जो काम होना चाहिए आप उसे बिग ओ ऑफ एन में ले जा रहे हो। तो आप जो कोड लिख र-, रहे होगे, हो सकता है कि वो ज्यादा टाइम कंज्यूम करे, ज्यादा स्पेस भी कंज्यूम करे। लेकिन इन्हीं सारी चीजों को करने के लिए जो हम लोग मैनुअली अपने से सारा कुछ कर रहे हैं, कोडिंग कर रहे हैं, इन्हीं सब चीजों से बचने के लिए जावा ने क्या किया कि आपको एक कलेक्शन फ्रेमवर्क प्रोवाइड किया। फ्रेमवर्क क्या है? अब ये कलेक्शन फ्रेमवर्क क्या है, इसमें इस कलेक्शन फ्रेमवर्क के अंदर कई सारी आपको इंटरफेसेस, कई सारी क्लासेस मिल जाएंगी जो एक प्री डिफाइंड क्लासें होंगी। अब अगर आपको उन, अगर आप उन क्लास का यूज करो तो बहुत ही आराम से आप इन डेटा स्ट्रक्चर को इंप्लीमेंट कर सकते हो, कोई भी डेटा स्ट्रक्चर हो, है ना। आपको, आप ट्री के साथ में काम कर सकते हो, आप, आप ग्राफ के साथ में काम कर सकते हो, आप लिंक लिस्ट के साथ में काम कर सकते हो, आप स्टैक क्यू सबको इंप्लीमेंट कर सकते हो बिना इस तरह से लंबा लंबा प्रोग्राम लिखे हुए। समझ बात आपको, मतलब आपको प्री डिफाइंड चीजें मिल जाएंगी, तो आपको सिंपली फंक्शन को कॉल करना रहेगा। मान लो आपको कोई नोड को डिलीट करना है, आप फंक्शन को कॉल कर लोगे, आपको इस फंक्शन की कोडिंग इंप्लीमेंट करना नहीं पड़ेगा। तो ये कितना फास्ट हो जाएगा। आप सिंपली क्या करोगे, जिस भी क्लास में स्टैक को या क्यू को या लिंक लिस्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए सुविधा प्रोवाइड की गई होगी, उस क्लास को आप यूज करोगे, आप उस क्लास का ऑब्जेक्ट बना लोगे, है ना, और उनको आप स्टोर कर सकते हो। और सिंपली आप क्या करोगे, अगर डिलीट करना होगा तो आप डिलीट करने वाले फंक्शन को कॉल कर लोगे, कोई भी चीजें इंसर्ट करनी है तो आप इंसर्ट करने वाले फंक्शन को कॉल कर लोगे। तो इस तरह से हमें क्या हुआ है कि जो कुछ भी पहले हम लोग यहाँ पर बहुत सारा कोड लिख रहे थे, अब हमें ये कोड लिखना नहीं पड़ेगा। ऑफकोर्स ये सारी चीजें पहले से लिखी गई हैं बैकग्राउंड में। वो तो जब आप प्री डिफाइंड क्लास का यूज कर रहे हो तो क्या मतलब है, क्लास मतलब क्या, उसमें यार सिंपली वेरिएबल्स बने होंगे, फंक्शंस बने होंगे, तो आप उन फंक्शंस को डायरेक्टली कॉल कर रहे होगे, आप उन फंक्शन को डायरेक्टली कॉल कर रहे होगे, तो आपको उन फंक्शन की कोडिंग नहीं लिखनी पड़ेगी, तो आप अपना टाइम बचा सकते हो। और ये Collections framework बहुत ही कमाल का चीज है, आपको जरूर ये पढ़ना चाहिए। अगर आप जावा सीख रहे हो तो अगर आपने Collections framework के बारे में नहीं सीखा तो आपने कुछ भी नहीं सीखा, ठीक है। तो Collections framework क्या है? Collections framework एक सिंपल भाषा में कहें तो वो सेट ऑफ इंटरफेसेस और क्लासों का एक ग्रुप है, जिसमें कई सारे इंटरफेसेस हैं, क्लासें, उनको ग्रुप किया गया है। और आपको जो भी डेटा स्ट्रक्चर इंप्लीमेंट करना हो, चाहे स्टैक हो या क्यू हो, सेट हो, लिंक लिस्ट हो, तो उन हर एक डेटा स्ट्रक्चर के करस्पॉन्डिंग आपको एक क्लास मिल जाएगी यहाँ पर, और आप उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओ, उस क्लास के अंदर जो भी प्रीडिफाइंड फंक्शन है आप उनको कॉल करो और आपका काम चुटकियों में बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो बहुत कम कोड लिख करके आप चीजों को इंप्लीमेंट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर हमने जब प्रायोरिटी क्यू को इंप्लीमेंट किया तो हमने देखिए यहाँ पर कितना बड़ा कोड लिखा, 132 लाइन का कोड लिखा। लेकिन जब आप प्री डिफाइंड चीजों का अब प्रायोरिटी क्यू को इंप्लीमेंट करने के लिए यहाँ पर देखिए ये ग्रीन, ये ग्रीन कलर से आपको एक क्लास दी गई है प्रायोरिटी क्यू। तो जब आप इस प्री डिफाइंड क्लास का यूज कर लोगे तो आपको ज्यादा से ज्यादा 10 लाइन का कोड लिखना पड़ेगा इन सारी चीजों को इंप्लीमेंट करने के लिए जो हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। इसी तरह से हर एक डेटा स्ट्रक्चर के साथ में अगर आपको लिंक लिस्ट यूज करना है तो आपको वो बहुत सारा कोड लिखने की जरूरत नहीं है जो हमने यहाँ पर समझा था जब मैं आपको यहाँ पर लिंक लिस्ट पढ़ा रहा था। उसकी जगह पर आप देखिए यहाँ पर आपको लिंक लिस्ट नाम की कुछ क्लास दिख रही हैं, आप इनका यूज कर सकते हो। तो आप ज्यादा से ज्यादा 20 लाइन में अपना काम कर लोगे, है ना। आपको स्टैक यूज करना है तो यहाँ पर देखिए स्टैक एक क्लास है, है ना। आपको अरे लिस्ट देखिए लिंक लिस्ट है, स्टैक है, है ना। आपको बहुत सारी चीजें यहाँ पर मिल जाएगी, इनको हम बारी बारी से आगे समझने वाले हैं। ओके, तो आपको समझ में आया कि हम लोग बनाते क्यों हैं स्टैक। देखिए हमने यहाँ पर कुछ चीजें लिखा हुआ है कि Java collection framework provides various data structure and algorithms that can be used directly. So हम लोग इससे क्या कर रहे हैं, तो इसका एडवांटेज क्या होगा कि हमें खुद से वो सारे के सारे कोड लिखने की जरूरत नहीं है किसी भी डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम्स के लिए, है ना। We don't we do not have to write code to implement those data structure and algorithm manually. Our code will be much more efficient as collection framework is highly optimized. ये जो कलेक्शन फ्रेमवर्क बनाया गया है, सिंपल क्लासें हैं, इंटरफेसें हैं, उसके अंदर कुछ फंक्शंस हैं, उनकी कोडिंग प्रोवाइड की गई है। तो ये जो लिखा गया है, इन क्लास का इंप्लीमेंटेशन जो लिखा गया है, इन सारी क्लास का जो इंप्लीमेंटेशन लिखा गया है वो एक्सपर्ट्स के द्वारा लिखा गया है, है ना। तो ऑफकोर्स वो बहुत ही ज़्यादा क्या होगा, ऑप्टिमाइज होगा, तो हमारा बहुत सारा वो मतलब फास्ट होगा बहुत ज़्यादा, time complexity wise, space complexity wise, वो सब कुछ सब तरह से हाईली ऑप्टिमाइज्ड होगा, तो बहुत ज़्यादा इसका एडवांटेज है। ओके, तो इसीलिए देखिए हमें ये सारी चीज़ें कलेक्शन फ्रेमवर्क वगैरह पढ़ने की जरूरत होती है, क्योंकि हमें यार ये बार बार ना कोड नहीं लिखना है, है ना। अगर मैं आपको लिंक लिस्ट दिखाऊं, शायद से हमने आपको देखिए यहाँ पर मैं आपको और दिखाता हूँ, यहाँ डेटा स्ट्रक्चर वाली अपनी मैं रिपो में चलता हूँ, डेटा स्ट्रक्चर रिपो, और यहाँ पर आप देखिए हमने डबली लिंक लिस्ट को इंप्लीमेंट किया था, और इसका आप कोड देखिए, डबली लिंक लिस्ट जो हमने इंप्लीमेंट किया था तो कुछ ज़्यादा ही बड़ा प्रोग्राम लिखा था हमने, है ना। देखिए यहाँ पर अब ये सारी चीज़ें मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ। देखिए यहाँ पर हमने नियरली 300 लाइन का कोड लिखा है, कुछ बेसिक से ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए, सिर्फ और सिर्फ बेसिक ऑपरेशन। अगर हमें कुछ और भी ऑपरेशन परफॉर्म करना तो अभी मुझे कुछ और भी फंक्शन ऐड करने की जरूरत पड़ेगी। लेकिन जो यहाँ पर ये लिंक लिस्ट है इसके अंदर बहुत सारे प्री डिफाइंड फंक्शन है, सिर्फ आपको फंक्शन कॉल करने की जरूरत है। ओके, इसी तरह से आप यहाँ पर देखिए हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ा, जैसे हमने पढ़ा था queue implementation using array, queue implementation using link list. तो आपको क्यू यूज करना है तो आप यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर क्यू एक इंटरफेस दी गई है, है ना। आप इसके, इसके, इसके नीचे जो क्लास है उनको आप यूज कर सकते हो, राइट। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि हम लोग एक्चुअली में क्यों यूज कर, क्यों हमें पढ़ना चाहिए कलेक्शन फ्रेमवर्क। ओके, तो यहाँ पर अगर आपने इस रिपोजिटरी को नहीं देखा है, मैंने पहले इसका लिंक प्रोवाइड कर दिया है, नहीं तो आपको ये वाली लिंक आप यहाँ से टाइप कर लो। ओके, तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आ गया हमें पढ़ना क्यों है यार, है ना। तो चलिए कुछ ओवरव्यू देखते हैं। तो हमारे पास एक कलेक्शन इंटरफेस है, कलेक्शन इंटरफेस जो रेड से यहाँ पर हमने दिखाया है वो इंटरफेस है। तो हमारे पास एक कलेक्शन इंटरफेस है और एक कलेक्शंस नाम की क्लास भी होती है। मैं आपको दिखाता हूं।
एक हमारे पास कलेक्शंस नाम की क्लास भी होती है, तो आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। मैं यहाँ पर आता हूँ और शायद से मैंने यहाँ पर देखिए यूज किया कलेक्शंस, तो ये हमारे पास एक क्लास है और ये कलेक्शन यहाँ पर जो लिखा है वो इंटरफेस है, तो एस का फर्क है, है ना। और कलेक्शन फ्रेमवर्क एक अलग चीज है, कलेक्शन फ्रेमवर्क के अंदर ये सारा कुछ आ जाता है, है ना, जिसमें कलेक्शन एक इंटरफेस है और कलेक्शन से एक क्लास है। तो ऐसी बहुत सारी चीजें मैं आपको बता दूं थोड़ा थोड़ा ऐसे, ठीक है। अब ये जो कलेक्शन इंटरफेस है, अब ये इंटरफेस है तो इसके अंदर बहुत सारे फंक्शंस का क्या होगा, डिक्लेरेशन होगा। अब ये कलेक्शन जो मतलब कॉमन चीजें होने वाली है, जैसे कोई भी हमारे पास डेटा स्ट्रक्चर हो तो उसमें हम लोग कुछ कॉमन ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं कि नहीं, जैसे इंसर्ट हो गया, डिलीट हो गया, अपडेट हो गया, ट्रवर्स हो गया। तो जो कॉमन वाली प्रॉपर्टी है उन सारे, उन सारी प्रॉपर्टीज को, उन मेथड का डिक्लेरेशन इस कलेक्शन वाली इंटरफेस में किया गया है। फिर उसके बाद उसको सेग्रीगेट किया गया है लिस्ट में, क्यू में, सेट में है। तो यहां से इस कलेक्शन इंटर, इंटरफेस को इस लिस्ट ने क्या किया, लिस्ट इंटरफेस ने एक्सटेंड कर लिया। अब यहाँ पर लिस्ट, क्यू, सेट ये भी इंटरफेस हैं, तो वो कलेक्शन को क्या कर रही हैं, एक्सटेंड कर रही हैं। तो इस लिस्ट के अंदर जो ये लिस्ट इंटरफेस है, इसके अंदर इन कलेक्शन के अंदर जो कुछ भी प्रीडिफाइंड मतलब कि पहले से डिक्लेयर्ड फंक्शन है वो सारे के सारे होंगे, और लिस्ट के अंदर भी अपना खुद का कुछ फंक्शन से डिक्लेयर किया हो गया होगा। क्योंकि लिस्ट मतलब क्या होता है कि अगर आप किसी, अगर आप एलिमेंट्स को कंटिन्यूअस मैनर में स्टोर करना चाहते हो, है ना, आपने यहाँ पर देखा तो ये लिस्ट है, है ना, तो लिस्ट के अंदर भी कुछ अलग से उसके कुछ खास प्रॉपर्टीज को इंप्लीमेंट करने के लिए इसके लिस्ट के अंदर भी कुछ अलग से मेथड्स का डिक्लेरेशन किया गया होगा, है ना। और अब क्योंकि ये एक इंटरफेस है तो इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, मेथड का डिक्लेरेशन होगा। तो इस लिस्ट इंटरफेस को कई सारी क्लासें जैसे अरे लिस्ट हो गया, लिंक लिस्ट हो गया, स्टैक हो गया, वेक्टर हो गया, वो इंप्लीमेंट्स कर रही हैं। और ये सारी की सारी जो क्लासें आप यहाँ पर ग्रीन कलर से देख रहे हो वो लिस्ट को क्योंकि इंप्लीमेंट्स कर रही हैं, तो लिस्ट के अंदर, लिस्ट इंटरफेस के अंदर जो कुछ भी प्री मतलब डिक्लेयर्ड फंक्शंस होंगे उन सब की ये क्या करेगा, डेफिनेशन प्रोवाइड करेगा, है ना। उसी तरह से हमारे पास एक क्यू इंटरफेस है जो हमारे कलेक्शन इंटरफेस को एक्सटेंड कर रही है। तो ये जो क्यू इंटरफेस है इसको प्रायोरिटी क्यू नाम की एक क्लास है जो इंप्लीमेंट्स कर रही है। इस क्यू को एक और हमारे पास इंटरफेस है डी क्यू, ये भी एक्सटेंड कर रही है, और इस डी क्यू को लिंक लिस्ट और अरे डी क्यू दो और क्लासें जो इंप्लीमेंट्स कर रही हैं। ओके, इसी तरह से हमारे पास एक सेट इंटरफेस है। सेट इंटरफेस को directly hash set, link hash set दो क्लासें हैं जो इंप्लीमेंट्स कर रही हैं। इस सेट को एक सॉर्टेड सेट नाम से इंटरफेस है जो एक्सटेंड कर रही है, और इस सॉर्टेड सेट को एक ट्री सेट क्लास है जो इंप्लीमेंट्स कर रही है। इसके अलावा भी और, और भी चीजें उनको हमने नहीं लिखा है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। ओके, तो मेनली जो ये ग्रीन कलर में आपको क्लास दिख रही है ना, इन पे हमें फोकस करना है।
उसके बाद हमारे पास एक मैप इंटरफेस होती है, मैप इंटरफेस है, ओके। अब मैप इंटरफेस है, उसके बाद हमारे पास एक हैश टेबल क्लास है जो मैप को क्या कर रही है, इंप्लीमेंट्स कर रही है। हैश मैप हमारे पास एक क्लास है जो मैप को इंप्लीमेंट्स कर रही है। मैप की एक, मैप को एक सॉर्टेड मैप इंटरफेस है वो भी एक्सटेंड कर रही है, और इस सॉर्टेड मैप को एक ट्री मैप क्लास है जो इंप्लीमेंट्स कर रही है, ओके। अब यहाँ पर थोड़ा सा और ओवरव्यू आप सुनिए कि अगर आपको एलिमेंट्स को कॉन्टिग्यूअस मैनर में स्टोर करना है तो आप लिस्ट के अंदर जो क्लासें हैं, array list, link list, stack, vector, आप इनको यूज कर सकते हो, है ना। अगर आप चाहते हो कि नहीं, जो हमारे पास एलिमेंट्स हैं उसकी हम कुछ प्रायोरिटी को सेट कर पाए, है ना। अब क्यू की प्रॉपर्टी क्या होती है आपको पता है, जैसे क्यू होता है उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है कि जो भाई क्यू में क्या होता है, जो पहले आता है वो पहले निकलता है, तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट वाली प्रॉपर्टी होती है, है ना। तो अगर आपको उस तरह से कुछ डेटा स्ट्रक्चर को इंप्लीमेंट करना है तो आप क्यू के लिए जो क्लासें हैं आप उनको यूज करोगे। और अगर आप चाहते हो कि हमारे जो हमारा आ, हमारा मतलब क्या हो, लिस्ट हो, सेट हो, उसमें अगर हम आप चाहते हो कि हम कुछ यूनिक एलिमेंट को ही स्टोर करना चाहते हैं तो आप सेट का यूज करोगे, है ना। सॉर्टेड सेट भी हमारे पास है जिसको आप क्या कर सकते हो, एलिमेंट्स को सॉर्टेड ऑर्डर में सेव कर सकते हो, हमेशा रख सकते हो सॉर्टेड ऑर्डर में। तो इस तरह से इनको डिवाइड किया गया है। आपको आपको ये समझने की जरूरत है कि आप जब रिकॉर्ड्स को स्टोर कर रहे हो, अपने डेटा को रख रहे हो, तो कौन सा वाला डेटा स्ट्रक्चर, मतलब कौन सी वाली क्लास हमारे लिए अप्रोप्रिएट होगी, है ना। जैसे आप अगर चाहते हो कि हम किसी भी चीज को, लेट से हमारा कोई भी जो एलिमेंट्स होने वाले वो यूनिक हों और वो सॉर्टेड भी हों, तो हम लोग सेट के अंदर जो ये वाली ट्री सेट वाली क्लास है हम उसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि ट्री सेट जो क्लास है वो यूनिक एलिमेंट को रखेगी और उनको सॉर्ट भी करती जाएगी। तो ऐसे आपको सोचना पड़ेगा, है ना। तो इनको हम अपने आने वाली वीडियो में हर एक को बारी बारी से बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। इसमें कुछ क्लासें हैं जो बहुत ज़्यादा यूज नहीं होती तो हम लोग उनको नहीं पढ़ेंगे, ओके। अगर आपने जितना मैं पढ़ाया उतना अगर आप समझ गए तो आप कोई भी डेटा स्ट्रक्चर को यहाँ पर आप जो भी कलेक्शन फ्रेमवर्क के अंदर है आप उनको पढ़ सकते हो इजीली। तो चलिए हम मिलते हैं आपको अपने अगले वीडियो में। आपको समझ में आया होगा कि हम लोग क्यों यूज करते हैं। और अगर आपने डेटा स्ट्रक्चर की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया तो मैं जरूर कहूंगा एक्सेस करो, क्योंकि यहाँ पर एक्चुअली में आप अपने फंक्शन डिफाइन कर रहे होगे अपने तरीके से कि हम लोग कहाँ पर एलिमेंट को ऐड करना चाहते हैं, कहाँ से डिलीट करना चाहते हैं, तो इसमें कुछ अलग ही मजा है, ओके। तो आप क्या करो, इसको जरूर देखो एक बार, राइट। अगर नहीं देखा है तो। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अगर आप इसको नहीं देखोगे तो आप कलेक्शन फ्रेमवर्क नहीं समझ पाओगे, नहीं, आप बिल्कुल समझ लोगे। अगर आपको फीलिंग लेना है, रियलिटी में फीलिंग लेना है कि इंटरनली वो किस तरह से काम कर रहे होंगे, जब मैं इन क्लास के अंदर जो प्री डिफाइंड फंक्शन उनको कॉल करूंगा तब मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ये वीडियोस जरूर देखो, ओके। तो आई होप दोस्तों आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी, और मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब भी कर लो, राइट, तो ताकि आपको सारी वीडियो जो भी मैं अपलोड करूँ वो मिलता रहे। तो मिलते हैं आपको अपने अगले वीडियो में। Thank you so much, bye bye.